श्री नाथ जी गुरु जी को Alakh Aadesh, माँ भगवती को Alakh Aadesh, रांची वाले Bhairava बाबा को Alakh Aadesh, आप सभी को आदेश आदेश। एक बहुत छोटा सा वीडियो, एक बहुत अल्प विधान मैं आप लोगों को बताऊंगा। ये ऐसे समय के लिए है जब स्नान और शुद्धिकरण जो है वो संभव नहीं होता है। कई दिन ऐसा होता है कि हम लोग स्नान नहीं कर पाते हैं, चाहे ऐसा होता है कि सुबह स्नान किया है, शाम में पूजा में बैठना है, अब क्या करें। तो साधकों के पास बड़ा शॉर्टकट होता है कि अगर भस्म रमा लिया तो स्नान के बराबर होता है। ओम रक्ष रक्ष वच भूमि बोल करके और अपने सर पर अगर उसने तीन बार जल छिड़क लिया तो स्नान के बराबर होता है। लेकिन एक आम साधक को जो घर में पूजा करता है वो नहा ले, उसके बाद भी उनको शुद्धिकरण मंत्र करके उसके बाद शुद्धि करनी होती है। तो मैं आज आपको एक विधान बता रहा हूँ, बड़ा सिंपल नॉर्मल सा विधान है। ये भगवान शिव ने माँ पार्वती को बताया था। जब बहुत तरह के अभिचारिक कर्म का वर्णन किया था तो उन्होंने कुछ ऐसे कर्मों का भी वर्णन किया था जिससे कि आम जनमानस को लाभ हो। उसी में एक कर्म ये आता है जिसमें आप सिर्फ सात बार अगर इसको जाप लेते हैं तो आप शुद्ध माने जाते हैं, ठीक है। और अगर आप सौ बार इसको जापते हैं तो आप माना जाता है कि आपने सभी तीर्थों का स्नान कर लिया। हजार बार अगर आप जाप करेंगे तो ये माना जाएगा कि आपने अपने मन को शुद्ध कर लिया है, मतलब मानसिक स्नान भी आपका हो गया है, ठीक है। और भी इसका बहुत विविध विविध प्रयोग है, लेकिन अभी जो है हम शुद्धता पे बात करेंगे। जो साधक वर्ग है वो अगर इसको सिद्ध करना चाहता तो उनके लिए sadhna विधान क्या है वो मैं बताता हूँ आपको। आम व्यक्ति के लिए इसका कोई sadhna विधान नहीं है, सिर्फ सात बार जाप करेंगे आप शुद्ध हो जाएंगे, इतने शुद्ध कि आप कोई भी पूजा और sadhna इसके बाद कर सकते हैं, ठीक है। अशुद्धता की अगर पराकाष्ठा है तो फिर आप थम जाइएगा, लेकिन अगर शारीरिक रूप से आप स्वस्थ है, आपसे दुर्गंध नहीं आ रहा है, तो सिर्फ इस जाप को करके सात बार आप पूजा पर बैठ सकते हैं। जो साधक है उनको अगर जाप करना है तो सबसे पहले किसी नदी के तट पे जाना चाहिए और गर्दन तक पानी में खड़े होकर के, ठीक है, और एक सौ आठ बार इसका जाप किया जाता है सात दिनों तक। अगले सात दिनों तक छाती तक आपका पानी होना चाहिए और फिर एक सौ आठ बार ही जाप करेंगे। हम्म तीसरा सप्ताह कमर तक, चौथा सप्ताह घुटनों तक और पांचवें सप्ताह नदी के तीर पर आपको खड़ा होकर के इस मंत्र का 108 जाप करना होता है। इसके बाद साधक इसको तीन बार जाप करेंगे तो वो शुद्ध माने जाते हैं। आम व्यक्तियों के लिए कोई शुद्ध, शुद्धता के लिए कोई भी आपको मंत्र यंत्र का प्रयोग नहीं करना, जब सात बार इस मंत्र को जाप लीजिएगा। मंत्र सुनिए, मंत्र है ओम ऐं श्रीं छम क्लीं स्वाहा। ठीक है, फिर से मंत्र सुनिए, ओम ऐं श्रीं छम क्लीं स्वाहा। ये मंत्र शुद्धता के साथ बुद्धि भी देता है। कहा जाता है अगर इसका दस हजार आप जाप करते हैं तो आप रचना बहुत अच्छा कर सकते हैं, क्रिएटिविटी आपकी बढ़ जाती है। अगर आप एक लाख जाप करते हैं तो जो आप पढ़ेंगे वो आप कंठस्थ कर लेते हैं सिर्फ पढ़ने मात्र से। जो दो लाख जाप करता है उसको भूत भविष्य वर्तमान का आभास होने लगता है। और इसी तरीके से जब चार लाख जाप होता है तो कुछ और बनता है, जब पाँच लाख जाप होता है तो और ज़्यादा शक्ति बढ़ती है। और इसका अधिकतम सात लाख आप जाप करते हैं नदी में अपने आप को छाती तक रख के, तो आप देवताओं के तुल्य शक्तिशाली हो जाते हैं। खैर ये सब कहने की बात है, लेकिन हमारा क्या अभिप्राय है? हमारा अभिप्राय है कि हम बिना स्नान किए, अगर मान के चलो सुबह स्नान किया, शाम में पूजा पर बैठना है, अशुद्ध जैसा कोई काम नहीं किया, तो फिर हम क्या करेंगे? सिर्फ इस मंत्र का सात बार जाप करेंगे। ओम ऐं श्रीं छम क्लीं स्वाहा। ठीक है, आज के लिए इतना ही। ये एक बहुत महत्वपूर्ण मंत्र है जो साधक हैं, जो रोज दो समय sadhna करते हैं उनके लिए। ऐसी और भी चीज़ें सीखनी है, sadhna का जो बेसिक विधान है वो सीखना है, कैसे पूजा करें, कैसे पाठ करें, ठीक है, मतलब तांत्रोत्तर विधि से, वैष्णवी विधि से नहीं। तो आप मेरे पेड व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं, नंबर है nine four three one one eight eight five eight five. मेरे द्वारा लिखे गए लेख अगर पढ़ने हैं तो W W W dot Aghor Tantra Rahasya dot com और भी इसमें जानकारियाँ मिलती हैं। डायरेक्ट बात करने के लिए call me for app download कीजिए ऐप स्टोर प्ले स्टोर से, उसमें Rudranath at C M four आप सर्च करेंगे तो मेरा प्रोफाइल मिलेगा, इस पर आप मुझसे बात कर सकते हैं। माँ भगवती आप सभी को सद्बुद्धि दे, ऐसी मेरी प्रार्थना। आप सभी को आदेश आदेश Alakh Aadesh!